मुख्य शब्द के वर्ड्स आनुवंशिकी, वीपीत लक्षन, प्रभावी, अप्रभावी, सम रूप, विशम रूप, वाहक हमने सीखा लक्षनों का पीड़ी दिर पीड़ी पहुचना आनुवंशिकी कहलाता है एक जाती के जनकों की संतानों में समानताओं की बाउज़ुद जो अंतर पाया जाता है उसे विभन्निता कहते हैं ऐसे विभन्निताएं जिनके लक्षन एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी में जाते हैं जैसे टुड़ी में गढ़्धा, बालो का रंग वहिशांगत विभन्निताएं कहलाती हैं विभन्निताएं जिनके लक्षन एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी में नहीं जाते हैं उन्हें उपारजित विभन्निताएं कहते हैं जैसे मोटापा चोट का निशान गुणों की एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी तक पहुँचने की प्रक्रिया को समझनी के लिए मेंडल ने कई सालों तक कई प्रयोग किये मटर के पौधों पर कियेगे प्रयोगों से उन्होंने अनुआशिकी के बुनियादी नियम प्रतिपादित किये सायोग और संभाविता की मदद से मेंडल अपने प्रयोगों की निश्करश का अनुमान लगाते जिसकी जाच वे प्रयोग दोरा करते थे मेंडल की प्रयोग से हमें अनुआशिकी के बारे में निमन बातों का पता चला प्रतिक गुण लक्षन प्रकट करने वाले दो कारक होते हैं प्रजनन के दोरान हर जनक से एक कारक संतान को मिलता है इन कारकों का एक नया जोड़ा संतान में होता है गुणों के विपरित रूप कारकों के विपरित जोड़े द्वारा व्यप्त होते हैं एक जोड़ा प्रभावी तो एक अप्रभावी पितक करण का नियम बिजान और पराकण बनते समय कारकों के अलग होने को मेंडल की पितक करण का नियम कहा गया सिकल सेल एनेमिया भी एक लक्षन है जो मेंडली लक्षन के समान ही वंचानुगत होता है इसमें लाल रक्त कोशिकाय हसियाकार हो जाती है और उनमें ऑक्सिजन सम्वहन की शमता कम होती है मनुष्य में 22 जोड़े गुंसुत्र के साथ 2X गुंसुत्रों से मादा बनती है तो 1X, 1Y गुंसुत्र वाले यूगमनजों से नर बनता है XX या XY बनने की संभावना 50 पतिशत है